सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कौन से किसम का पौद आप बनाएंगे हमारी संस्तान से बिख्षित सफित कंद कलर की किसमें पूसा वाइट राउंड भी अच्छी चलती है इसकी अलवा भीमा डार्क रेड भीमा सुपर जो की प्याज अनुसंदान शेत्र पूने से ब चुनिये जहां पर बिमारी हो और कीरे की प्रोकुप ना हो इसके चुनने के बाद आपको वहां पर शेड नेट की बैवस्ता करना पड़ेगा क्योंकि जैसे आप जानते हैं जुलाई की महने में हम इसकी पौद तयार करते हैं इसलिए तापमन कम करने के लिए हम शेड ने ही बनेगी तो आपको जो पौदर है उसको बिमारी का प्रोकुप भी कम होगा जब अपने शेड ने बना लिए उसके बाद आपको बेट तयार करना पड़ेगा हम हमेशा रेकमेंड करते हैं आप रेज बेट ताकि जो बेट जमीन से 10 से 15 सिंटमेटर उचा है लंबाई जंगल सफर जो आधी कम आसानी से कर सकते बेट तयार करते हैं उसमें 30 क्यार मिटर में पांच ग्राम डी एपी और पांच ग्राम पटाश अच्छे से मिला लीजिए जब बेट अच्छे तरह से लेविलिंग हो जाती है उसके बाद आप धैरने के उसमें कुछ रोडी ना ह बेट बनने के बाद आपको उसकी अंदर लाइन खिशनी है लाइन की जो दुरत है दो उंगली के बड़ा बज़े से 3 से 4 सेंटीमेटर के असपरस रखिए और दो उंगली से आप लाइन खिचिए और लाइन ज्यादा गहरे मत खिचिए जब अपने लाइन खिच लिए उस को लाइन पे गिराए लाइन पे गिराने समय यह दहन देजिए कि बहुत ज्यादा घना भी ना हो क्योंकि बहुत घना होने से पोदों में एक दूसरे से कंपेटिशन होती है और उसमें पोदों की ग्रोथ में रुकावाट आ जाती है अब आता है इसको मल्चिंग करना मल् क्योंकि यह आपका नमी को पकड़कर रखता है और टेंपरेचर को भी कम करता है माल्चिंग के लिए हम जादा दर से सूखी घास यूज करते हैं दूब घास सूखी दूब घास बहुत अच्छा माना जाता है जब दूब घास करेंगे यह बात धैन रखिए जो दूब घा अब ले रहा है यह कभी दवाई से मरी हुई घास ना हो जब अपने अच्छा से ढग दिये उसके बाद आप इसमें पानी दे दीजिए ताकि यह मदद करें को सुबह 10-11 बजे के एक आसपस एक बार और शाम को 5-6 बजे के बाद एक बार देना पड़ेगा पानी पानी दे पानी दे दिया तो आपकी नरसरी में बहुत नुक्सन होगा डैंपिंग आपकी बीमारी बहुत जादा मत्रे में फैल जाता है अब ऐसे करने के बाद आप उमीद करते हैं 5-6 दिन के बाद उसमें अंकुरम दिख जाएगा जब ओ थोड़ा सा बढ़ा हो जाता है लगबग 1.5-2 cm को असपस हो जाता है आप मल्च को हटा लिजिए उसके बाद जो कुड़ा है घास की कुड़ा उसको सफाई करने के बाद उसमें आप रिडो मिल 2 ग्राम प्रती लिटर के हिसाब से डालके अच्छे से मिक्स करके नरसरी में डालिएगा ये डालने के बाद आपको व अच्छी हो जाए पचास पच्पन दिन के बाद आप सुजाला उनिस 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 एक ग्राम प्रती लिटर के हिसाब से देखे भी उपर से फ्वारा से स्प्रे कर सकते और बीच में अगर आपको जंगल हो गया दो लाइन के बीच में से अराम से वीट को निकाल अच्छी हो जाए पचास पच्पन दिन के बाद ये खेत में लगाने लायक हो जाएगा और ये पोद आप अपना खेत में भी लगा सकते अगर अच्छा है तो अपना घर में भी कीचिन गार्डन में यूज कर सकते अगर आप देखेंगे पत्तु उपर से सुखता हुए ज नीचे से उसके जाड बिल्कुल नहीं है या फिर जो आपका लाइन है लाइन के बीच से कुछ-कुछ पोद है सुख रहा है और वो दोनों तरफ फैल रहा है ये आपका सीम्टरम है डैंपिंग ओफ के लिए इसके लिए आप 22 ग्रम प्रति लिटर में डालिए और के लिए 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 ले का लिए और वर्ण रहा है और शनार जापका से कुछ प्रिए और ट्रेंगत के जुटर। कर दो खआए ख़ की बीच से कुछ ये इसके लिए और टुट है ये टुटर।